नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPPSC के लिए ये FULL LENGTH TEST SERIES हम आपके लिए लाए हैं। ये कंप्लीट, इसमें जैसा paper एग्जाम में आता है बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे दिया जाएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से है। जो 2020 का जो है पैटर्न आपका, 2018 से जो पैटर्न चेंज हुआ था उसके हिसाब से कंप्लीट ये यहाँ पे है। इसमें सारे सेक्शन के क्वेश्चन है, polity, history, geography, economy, science, environment, current affair, सब कुछ, यूपी census, miscellaneous, सब कुछ। इसको आप पूरा अटेम्प्ट जरूर करिएगा, बहुत एफर्ट लगे हैं पहले क्वेश्चन बनाने में, ट्रांसलेट करने में, फिर उसको यहाँ पे डिकोड करने में, एक्सप्लेन करने में। पूरी स्टडी फॉर civil services की टीम का काम है ये। आप इसको भरपूर फायदा उठाइए। एक बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारे वीडियो बिल्कुल फ्री थे, फ्री है, फ्री रहेंगे। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, कोई फीस नहीं है। हमारे कई सारे पेड ग्रुप चलते रहते हैं। आप अगर चाहें तो हमारे ए, दो नंबर है, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine, उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। फ्री टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए अब ये देखिए आप पूरी ये जो 150 वाली क्वेश्चन की सीरीज है इसको सॉल्व करिए आप, और स्कोर बताना जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है।
Friends, welcome to Study for Civil Services. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे पेड ग्रुप से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। आप चाहें तो UPSC या किसी भी स्टेट psc के लिए इसे ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट स्टडी मटेरियल या टेस्ट सीरीज दोनों में से जो चाहें आप उसके लिए ज्वाइन कर सकते हैं। एंड इससे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको इन गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। एंड साथ ही अगर आपने हमारे टेलीग्राम के चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, जो कि बिल्कुल ही फ्री है, तो उसे तुरंत से तुरंत ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इसमें आपको एग्जाम रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है कि शासक हमें पहचानना है। इस स्टेटमेंट से रिलेटेड कौन से शासक के बारे में बताया गया है। तो ये फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित थे ये शासक, और इन्होंने अपने राज्य में जो राजकीय आय थी उसको बढ़ाने के लिए जागीर प्रथा को समाप्त कर दिया था और यूरोपीय कंपनियों की तरह ही इन्होंने व्यापारिक कंपनी स्थापित करने का प्रयास किया था। तो ये कौन थे? इसका करेक्ट आंसर है टीपू सुल्तान, राइट। टीपू सुल्तान आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे फ्रांसीसी क्रांति से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में सवाई जयसिंह से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहले स्टेटमेंट में कहा गया है इन्होंने जयपुर की स्थापना की थी और ये खगोल शास्त्री थे काफ़ी बड़े। तीसरे में कहा गया है कि इन्होंने लड़कियों की शादी में जो खर्च होता था उसको थोड़ा नियंत्रित करने का प्रयास किया था। साथ ही इन्होंने 20 सालों तक शासन किया। तो देखिए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल सही हैं, लेकिन फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट इनकरेक्ट है, क्योंकि इन्होंने लगभग 44 साल तक शासन किया है। 1699 से 1743 तक इनका शासन रहा है, ठीक है। और इन्होंने जयपुर की स्थापना की थी, बिल्कुल सही बात है। इसके साथ ही इन्होंने लेबोरेटरीज इस्टेब्लिश की थी, चार लेबोरेटरी इस्टेब्लिश की थी, एक दिल्ली में, दूसरी जयपुर में, तीसरी उज्जैन में और चौथी मथुरा में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। ये चारों ही लेबोरेटरीज कहाँ कहाँ स्टैब्लिश्ड हैं आपको पता होना चाहिए। साथ ही इन्होंने एक सारणी का set तैयार किया था, एक टेबल तैयार की थी जिससे लोगों को खगोल शास्त्र संबंधी जो भी पर्यवेक्षण हो उसको करने में सहायता मिले। उसका नाम रखा गया था जीज मोहम्मद, उसका इन्होंने नाम रखा था जीज मोहम्मद। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये दोनों ही पॉइंट्स इनसे रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये पॉइंट्स जो यहाँ पर दिए हैं वो तो इंपॉर्टेंट हैं ही। तो ये आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। इसमें हम मैं आपको बता देती हूँ करेक्ट आंसर हो जाएगा one two and three, option D correct हो जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पंजाब के जो शासक थे रणजीत सिंह, इनके संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि ये सुकरचकिया मिसल से रिलेटेड थे और यूरोपीय प्रशिक्षकों द्वारा अपनी फौज को इन्होंने प्रशिक्षण दिलवाया था और मुगलों द्वारा लागू की गई जो भू राजस्व की व्यवस्था थी उसमें इन्होंने बदलाव किए थे। चौथे में कहा गया है कि इन्होंने लाहौर में तोप बनाने के कारखाने खोले थे। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? One two and four statements हमारे यहाँ पर सही होंगे, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इन्होंने भू राजस्व में कोई भी बदलाव नहीं किया था जो मुगलों के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ से संबंधित। कहा गया है कि इनके काल में जो कोल्हापुर क्षेत्र था उसमें साहू का आधिपत्य हो गया था। फर्रुख सियर को हटाने में इन्होंने सैयद बंधुओं की सहायता की थी और साथ ही इन्होंने पेशवा के जो पद था उसको काफ़ी शक्तिशाली बनाया था। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। लेकिन पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि इनके समय पर बालाजी विश्वनाथ ने क्या किया था, साहू का जो आधिपत्य था वो मराठा सरदारों और जो मराठा सरदार थे और महाराष्ट्र पर कायम किया था। लेकिन कोल्हापुर के जो दक्षिण का इलाका था वहाँ पर राजा राम के वंशजों का शासन था, ठीक है, ना कि इनका, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। आगे देख लेते हैं, डचों के संदर्भ में स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि इनकी दिलचस्पी भारत से अधिक जावा, सुमात्रा और स्पाइस आइलैंड में थी, जो कि बिल्कुल सही बात है। इन्होंने भारत में इन्होंने सूरत, केरल के कोचीन, बिहार के पटना और उत्तर प्रदेश के आगरा में व्यापार केंद्र खोले थे और ये पुर्तगालियों से श्रीलंका जीते थे। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारे बिल्कुल ही करेक्ट हैं डचेस से रिलेटेड, इसलिए उपरोक्त सभी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। इन्होंने दो सोलह सौ दो में स्टैब्लिश की थी अपनी, अपना भारत में व्यापार स्टैब्लिश किया था कंपनी, और इन्होंने सोलह सौ अट्ठावन में श्रीलंका को जीत लिया था पुर्तगालियों से, ठीक है। तो ये ईयर्स आपको पता होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब बात की गई है कि भारत में अंग्रेजों के आगमन के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि इन्होंने दक्षिण भारत में पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में लगाई थी और ईस्ट इंडिया कंपनी ने ब्रिटिश सरकार से बम्बई द्वीप प्राप्त किया था। तो ब्रिटिश सरकार से ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था, ये बात बिल्कुल सही है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C. Then next question में बात की गई है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्री के संदर्भ में। तो फैक्ट्री क्या थी? फैक्ट्री एक किलाबंद क्षेत्र था और इसमें कंपनी के कर्मचारियों के घर भी होते थे और इसमें उत्पादन कार्य भी होते थे। फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें उत्पादन कार्य नहीं होता था, इसलिए करेक्ट ऑप्शन होगा ए, राइट। देन बक्सर के युद्ध के बाद बंगाल में लागू द्वैत शासन, इसमें कहा गया है कंपनी अब दीवान के रूप में सीधे राजस्व वसूल करने लगी थी और प्रशासन का दायित्व नवाब पर आ गया था और जनता के हितों की रक्षा नवाब और कंपनी दोनों ही नहीं कर रहे थे। तो इसमें तो कौन सा करेक्ट होगा आप बताइए। ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट में बढ़ते हैं, अंग्रेजों द्वारा भारतीय अर्थव्यवस्था के दोहन के संदर्भ में कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा है इसके चलते भारत का निर्यात जो था वो बढ़ गया था आयात की तुलना में, और बंगाल के जो राजस्व से भारतीय माल खरीदने की पूंजी निवेश इसको नाम दे दिया गया था। और 19वीं सदी के अंत तक ये दोहन भारत के राष्ट्रीय आय का लगभग सिक्स फीसदी, सिक्स परसेंट हो गया था। तो यहाँ पर हमारे फिर से तीनों ही स्टेटमेंट सही है। आपको ये पहला स्टेटमेंट थोड़ा कंफ्यूजिंग लग सकता है कि निर्यात बढ़ गया था तो भारत को प्रॉफिट होना चाहिए। निर्यात आयात से ज़्यादा हो गया था लेकिन इसका लाभ भारत को बिल्कुल भी नहीं मिला था, ठीक है। ये सारा फेवरेबल था ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए, ना कि इंडिया के इंडिया के लिए। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। देन अंग्रेज़ों के भारत में यातायात की व्यवस्था में सुधार करने के लिए क्या-क्या किया? इन्होंने स्टीमर चलवाए थे नदियों में, सड़कों पर प्रमुख नगरों और बंदरगाहों को मंडियों से जोड़ने का प्रयास किया था सड़कों के द्वारा, और रेलवे की शुरुआत की थी। ये बातें तीनों ही बिल्कुल सही हैं, इसलिए उपरोक्त सभी इसका ऑप्शन हो जाएगा। उस समय पर इंडिया में यातायात व्यवस्था काफ़ी ख़राब थी, तो अंग्रेज़ों ने इसको सुधारा था अपने लिए, ना कि भारतीयों के लिए, ताकि इनका जो व्यापार है वो सही तरीके से सुचारू रूप से चल सके, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। इसमें कथन दिए हुए हैं, इनको देखते हैं। अठारह सौ तिरपन में कलकत्ता और आगरा के बीच में पहली तार लाइन शुरू की गई थी, ठीक है, सही बात है। और लॉर्ड डलहौजी ने डाक की दरें दरें जो थी, रेट्स जो थे, उनको घटा दिया था और सबके सारी, चाहे जहाँ पर भी उसको भेजना हो, यूनिफॉर्म रेट्स लागू कर दिए थे। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। इसमें हमको क्या बताना है, ऑप्शन नंबर इलेवन, इसमें हमको बताना है, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, सॉरी ऑप्शन नंबर सी, दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर करेक्ट हैं। देखिए अब हम ट्वेल्थ क्वेश्चन में आ गए हैं। कॉर्नवालिस द्वारा किए गए जो पुलिस सुधार थे उसमें कहा गया है कि पुलिस थानों की जो पुरानी व्यवस्था, भारतीय व्यवस्था थी, उसी को थोड़ा आधुनिक कर दिया गया था। थाने का जो प्रधान था वो दरोगा जो होता था वो भारतीय था और गांवों में पुलिस की जिम्मेदारी चौकीदारों को दे दी गई थी। तो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही होगा? यहाँ पर भी हमारे तीनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, राइट। देन ईश्वरचंद विद्यासागर के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है इन्होंने बंगला वर्णमाला लिखी और इन्होंने संस्कृत कॉलेज को गैर ब्राह्मणों के लिए खोला और बहुविवाह के खिलाफ आंदोलन चलाया। तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर के संदर्भ में भी ये तीनों ही पॉइंट सही हैं और करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए जो पॉइंट सही है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप आगे बढ़ते रहें, आप पॉइंट्स को एक बार ध्यान से देखिए कि इसमें क्या बात कही गई है, क्योंकि अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो सेम क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन इससे रिलेटेड कुछ भी आ सकता है, तो आपको करेक्ट आंसर पता होना चाहिए।
उसके बाद हम सर सैयद अहमद खान के बारे में कुछ बातें कही गई। इसमें इन्होंने कहा है कि कुरान की व्याख्या समकालीन बुद्धिवाद के आधार पर की गई है और इन्होंने कहा है कि आधुनिक शिक्षा के प्रसार को उन्होंने प्राथमिकता दी और मुस्लिमों को राजनीति से दूर रहने के लिए इन्होंने कहा था। तो फिर से एक बार सारे ही कथन सही है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में। इसमें क्या कहा गया है? आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भरता पर जोर दिया गया है और स्त्रियों की भागीदारी इसमें नगण्य रही और मुस्लिमों की भागीदारी सीमित रही। आपको पता है स्त्रियों की काफ़ी भागीदारी रही थी स्वदेशी आंदोलन में, ये पहला आंदोलन था जिसमें स्त्रियों की भागीदारी देखी गई थी। तो फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा one and three, option number B. Next question में बात की गई है कि 19वीं सदी के अंत तक भारत में सांप्रदायिकता यानी कम्युनलिज्म के विकास के कारण बताए गए हैं, पूछे गए हैं। तो इसमें कहा गया है मुस्लिमों की शैक्षिक पिछड़ापन जो था और मध्यकालीन भारतीय संस्कृति को नकार कर प्राचीन भारतीय संस्कृति पर ज़्यादा फोकस किया गया था और उग्र राष्ट्रवादी जो थे उन्होंने धार्मिक प्रतीकों का इस्तेमाल किया था। तो ये तीनों ही रीजंस बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए जो उग्र राष्ट्रवादी थे उन्होंने धार्मिक प्रतीकों के रूप में गणेश गणेश जो उत्सव था इन सबको वो किया, जिसकी वजह से सांप्रदायिकता काफ़ी बढ़ती गई, राइट। तो ये एग्जाम्पल था। नेक्स्ट देखते हैं भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन में कहा गया है जनता ने अपना नेतृत्व किया था इसमें और उच्च वर्ग और नौकरशाह सरकार के प्रति वफादार रहे थे और ये पूरी तरह इसको अहिंसक बताया गया है। तो क्या ये अहिंसक था? अगर आप थोड़ा सा रिवाइज करें, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करें तो आपको याद आएगा कि अहिंसक बिल्कुल नहीं था। तो ऑप्शन थ्री जो है वो यहाँ पर हमारा नहीं होगा, स्टेटमेंट थ्री नहीं होगा मतलब। तो तीन ऑप्शंस में स्टेटमेंट थ्री दिया हुआ है, पहले में नहीं दिया हुआ है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। इस तरह से हम थोड़ा सा एलिमिनेट करके भी कर सकते हैं अगर हमें करेक्ट आंसर नहीं पता है, ठीक है। तो जैसे हमको ये पता है कि ये नहीं होगा, इनमें से कौन सा होगा ये नहीं पता है, इस तरह से हमने इसको एलिमिनेट कर दिया तो केवल एक ही ऑप्शन बचा। कई बार दो भी बचते हैं, लेकिन जैसे यहाँ पर हमारा एक ही बचा तो हमें पता चल गया कि ऑप्शन ए होगा यहाँ पर करेक्ट, राइट। फिर आगे देखते हैं, इसमें हमें कांग्रेस के अधिवेशन और उनके अध्यक्ष को सुमेलित करना है। तो कौन सा इसमें हमारा करेक्ट होगा पहले हम देख लेते हैं, फिर हम इसको मैच कर लेंगे। बेलगांव अधिवेशन आपको पता है महात्मा गांधी ने ये एकमात्र अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता की थी। तो इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ए है, ए ऑप्शन हमारा इसमें, सॉरी इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा बी। तो महात्मा गांधी का सुमेलन हो गया है बेलगांव अधिवेशन से। फिर दूसरा हो गया है कानपुर अधिवेशन। कानपुर अधिवेशन में थे बी का वन, तो सरोजनी नायडू, और गया अधिवेशन हो जाएगा हमारा सी आर दास, और लखनऊ अधिवेशन हो जाएगा अंबिका चरण मजूमदार, राइट। तो ये हमें पता होने चाहिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमें इनका स्थापना वर्ष के साथ इनको मैच करना है। इसका हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी देवबंद का हो जाएगा अट्ठारह और इंडियन रिफॉर्म फोर्स का हो जाएगा 1870 परमहंस मंडली का हो जाएगा अट्ठारह सौ उनचास और अहमदिया आंदोलन 1889 ठीक है तो ये हमारी करेक्टली मैच्ड है। इसमें हमें देखना है कि ये जो घटनाएँ हैं वो किसके कार्यकाल में हुई थी। देखिए, केरल में मोपला विद्रोह, काकोरी ट्रेन डकैती और स्वराज राज पार्टी की स्थापना। आपको पता है कि ये जो घटनाएँ हैं, ये 1921 से 26 के बीच में हुई थी और इस समय पर हमारा एक वाइसरॉय थे। कौन से थे वाइसरॉय इस समय पर? इस समय पर थे लॉर्ड रीडिंग। इनका कार्यकाल 1921 टू 26 रहा था। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुप्त शासकों के संदर्भ में। इसमें कहा गया है जो गुप्त शासक थे, जो गुप्त लोग थे, कुषाणों के सामंत थे और आरंभिक गुप्त मुद्राएँ और अभिलेख मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। जो इनके प्रथम शासक थे चंद्रगुप्त प्रथम, इन्होंने राज्यरोहण के अवसर पर गुप्त संवत चलाया था जो 319 320 में चलाया गया था। तो इनके संबंध में ये तीनों ही स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इस क्वेश्चन में बात की गई है कि गुप्तकालीन शासन व्यवस्था के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। इस काल में पहली बार दीवानी और फौजदारी कानून को परिभाषित किया गया था। राज्य जो है उसको भुक्तियों में बांटा गया था इस समय पर, उसका जो प्रभार था वो विषयपति पर था। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया है कि उच्च अधिकारियों को नकद वेतन दिया जाता था। देखिए, फर्स्ट और थर्ड थर्ड स्टेटमेंट सही है, लेकिन सेकंड स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि आपको पता है कि जो राज्य था वो भुक्ति में बटा हुआ था, भुक्ति मतलब प्रोविंस, प्रांत में, लेकिन इसका जो प्रभारी था वो उपरिक था। ठीक है, और भुक्ति के नीचे आता था हमारा विषय। ठीक है, और विषय बेसिकली जिले होते थे, इनका जो प्रभारी था वो था विषयपति। तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। तो थोड़ा सा ध्यान से हमें क्वेश्चन सॉल्व करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमें पता होता है तब भी वो क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। तो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट इसमें करेक्ट होगा, ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देन गुप्तकालीन समाज के संदर्भ में कहा गया है कि शूद्रों और स्त्रियों को रामायण, महाभारत, पुराण सुनने का अधिकार मिल गया था। सती प्रथा का पहला अभिलेखीय साक्ष्य यहीं से प्राप्त हुआ है और इस काल में जातियों की संख्या काफी बढ़ गई थी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तीनों ही बातें बिल्कुल सही है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। और पहला अभिलेखीय साक्ष्य किस वर्ष मिला था? 510 ईस्वी में मिला था। ठीक है, सती प्रथा का साक्ष्य। तो ये हो गया हमारा। वाकाटक वंश के संदर्भ में कहा गया है कि ये ब्राह्मण थे और उत्तरी महाराष्ट्र और विदर्भ में शासन करते थे। बिल्कुल सही बात है, ये ब्राह्मण भी थे और उत्तरी महाराष्ट्र और विदर्भ क्षेत्र में शासन करते थे, इसलिए ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देन लोकायत दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? चारवाक थे लोकायत दर्शन के प्रवर्तक, ये भौतिकतावादी दर्शन के प्रमुख प्रवर्तक थे। फिर अकबर के प्रशासन के संदर्भ में कथनों पर हमें विचार करना है। इसमें कहा गया है जो अकबर ने भू राजस्व के लिए वार्षिक अनुमान की पद्धति को फिर से लागू किया गया था। और दूसरे में कहा गया 1580 में दहसाला पद्धति लागू हुई थी और खालसा क्षेत्रों की आय शाही खजाने में जाती थी और जो इनाम क्षेत्र की आय थी वो विद्वानों और पीरों को दी जाती थी। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? ये तीनों ही बातें बिल्कुल सही है, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देन बात की गई है कर जो था, कर निर्धारण की जब्ती, जाब्ती प्रणाली के प्रारंभ का श्रेय राजा तोडरमल को जाता है और ये पहले शेर शाह के अधीन थे। देखिए, ये आपको शायद ना पता हो कि राजा तोडरमल पहले शेर शाह के अधीन थे, अकबर के शासन, अकबर के अधीन आने से पूर्व। तो यहाँ पर हमारे दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। मध्यकाल में प्रयोग जो होता था रहट, ये क्या था बेसिकली? ये क्या था? ये था सिंचाई में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी ये क्या होती थी? ये होती थी रहट। ठीक है, देन सल्तनत काल में गैरिसन शहर क्या थे? गैरिसन शहर क्या थे? ये किलेबंदी बस्ती जहाँ सैनिक रहते थे। किलेबंद जो बस्तियाँ थी जहाँ पर सैनिक रहते थे वो गैरिसन थे। और राहत क्या था? ये था, ये था कहाँ गया हमारा? इसका करेक्ट ऑप्शन था सिंचाई में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी। तो ये हमें पता होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो हम डर जाते हैं, लेकिन एक बार अगर आप इसको ध्यान से देख लेंगे तो एग्जाम में इनकेस ये क्वेश्चन आता है तो आप करेक्टली उसको सॉल्व कर सकेंगे। इस क्वेश्चन में पहला कथन दिया हुआ है कि बंगाल का जो विभाजन था वो जुलाई 1905 में घोषित हुआ था और इसको लागू किया गया था 16 अक्टूबर 1905 को। तो ये डेट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, बिल्कुल सही है दोनों स्टेटमेंट्स, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। 16 अक्टूबर 1905 को शोक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। ठीक है, शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि जास्कर पर्वत श्रेणी का निर्माण हिमालय से पहले हुआ था। फिर कहा गया है जो बृहद हिमालय है वो लघु हिमालय से अलग होती है मेन बाउंड्री फॉल्ट से, और भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो ट्रांस हिमालय में पाई जाती है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट सही है, दूसरी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि ये अलग होती है मेन सेंट्रल थ्रस्ट से। ठीक है, मेन सेंट्रल थ्रस्ट से अलग होता है बृहद हिमालय लघु हिमालय से। देखिए काराकोरम, लद्दाख और जास्कर जो पर्वत श्रेणियां हैं वो ट्रांस हिमालय के क्षेत्र में शामिल हैं। ठीक है, तो इनका निर्माण हिमालय से पहले हुआ था और काराकोरम में ही स्थित है गॉडविन ऑस्टिन जो भारत की सबसे ऊंची चोटी है, इसलिए ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम, इसको हमें बताना है कौन सा सही मैच है। तो इसमें जो सही मैच है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तुज्जू दर्रा जो है वो मणिपुर में है और पांगसान दर्रा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में, जेलेपला सिक्किम में है और दीफू अरुणाचल प्रदेश में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है नंदा देवी कुमायूं हिमालय की सर्वोच्च चोटी है और अरावली की अधिकता जो अधिकतम मैक्सिमम ऊंचाई है वो माउंट आबू के क्षेत्र में पाई जाती है और हिमालय की जो सर्वोच्च शिखर है वो नेपाल हिमालय वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो इसमें हमारा कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? इसमें हमारा स्टेटमेंट तीनों ही सही है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, सुमेलित करना है अभी हमें इसमें, तो पहले देख लेते हैं ए ऑप्शन होगा इसका करेक्ट। तो माही नदी विंध्याचल पर्वत होगा, लूनी नदी नाग पर्वत होगा, साबरमती नदी मेवाड़ की पहाड़ियाँ और वैगई नदी वरशनाथ, वर्षानद पहाड़ियाँ। ठीक है, तो एक बार इसको फिर से देख लीजिए ताकि अगर आपको नहीं लर्न है तो लर्न हो जाए। माही रिवर विंध्याचल पर्वत, लूनी रिवर नाग माउंटेन और उसके बाद साबरमती मेवाड़ हिल्स और वैगई नदी आ जाएगी वरसनाथ हिल्स। ठीक है, तो आगे देखते हैं, इसमें बात की गई है कि कौन सी मृदा के बारे में बताया गया है, ये जो स्टेटमेंट्स हैं वो कौन सी मृदा को बारे में बता रहे हैं। पहले में कहा गया है ये अत्यधिक नीलाक्षित मृदा है, निक्षालित मृदा मिट्टी है सॉरी, और इसमें लौह ऑक्साइड की उपस्थिति होती है, ह्यूमस की कमी होती है और साथ ही ये इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स का विघटित और वियोजन से बनती है, कि विघटन और वियोजन से बनती है। तो ये कौन सी है? देखिए अगर आपको बाकी पॉइंट्स नहीं भी पता है तो आपको ये पता होना चाहिए कि लौह ऑक्साइड किस में पाया जाता है। लौह ऑक्साइड पाया जाता है रेड सॉइल में, लाल मिट्टी में। इसका कलर ही आयरन ऑक्साइड की वजह से रेड होता है। ठीक है, तो इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। Then Bharat में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? ये इजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन सी जलोढ़, यानी कि एलुवियल सॉइल। फिर हम देखते हैं कौन सा सुमेलित है, तो इसमें से कौन सा सुमेलित है? जो सुमेलित है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि किशाऊ परियोजना टोंस नदी पर है और पोलावरम जो परियोजना है वो गोदावरी में है। पोचमपाद परियोजना भी गोदावरी में है, ना कि कावेरी में। ठीक है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सुरु घाटी जो है वो कारगिल में है, ये बिल्कुल सही सुमेलित है। लेकिन कांगड़ी घाटी जो है ये ताबो मठ में ना होकर कहाँ पर है? धर्मशाला में। और जो दूसरी हमारी स्पीति घाटी है ये ताबो मठ में है। ठीक है, तो हमारा सुमेलित कौन सा नहीं है? दो और तीन सुमेलित नहीं है, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। फिर हम आगे देखते हैं, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर पाए जाने वाले वन कौन से हैं? Tropical deciduous forest. Tropical deciduous forest सर्वाधिक क्षेत्र में पाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है कि हिमालय से निकलने वाली पूर्ववर्ती नदी कौन सी है? वो है सतलज। देन देखिए इसको अर्थ अर्स्टवाइल रिवर ना कहकर एंटीसीडेंट रिवर कहेंगे। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है सिस्मोग्राफ स्केल की। स्केल ऑफ सीस्मोग्राफ्स कौन से होते हैं? मर्केली, रॉसी, रिक्टर। कौन सा होता है इसमें? इसमें ये तीनों ही होते हैं सिस्मोग्राफ के स्केल, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
आगे बढ़ते हैं, भूमि निम्नीकरण के लिए कौन से रीजंस जिम्मेदार हैं? खनन, वनोन्मूलन, अति पशुचारण, अत्यधिक सिंचाई, सीमेंट उद्योग में प्रयुक्त खनिज प्रक्रियाएँ। तो कौन सा होगा इसका करेक्ट ऑप्शन? फिर से एक बार, सभी रिस्पॉन्सिबल होते हैं लैंड डिग्रेडेशन में। इजी क्वेश्चन है, आपने कर लिया होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखते हैं हिमालयन यव, इसके संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए। कहा गया है कि इसकी जड़ों, पत्तियों और छाल से निकलने वाले रसायन से कैंसर निरोधक दवाई बनती है और ये अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, असम और सिक्किम में पाया जाता है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशी है। तो ये बेसिकली होता क्या है, ये एक पौधा है, ठीक है, एक औषधीय पौधा है, बेसिकली एक औषधीय पौधा है और इसे आईयूसीएन की रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है, ठीक है, ना कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, वन और टू सही है, थर्ड गलत है। आगे देखते हैं, वर्षा जल संग्रहण से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं, कौन सुमेलित है? तो कौन सा सुमेलित है? देखिए, जोहड़ जो है वो शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में घर में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए बनाई गई भूमिगत टैंक है, ऐसा नहीं है। जोहड़ बेसिकली शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में जल संग्रह के लिए खेतों में बने गए बनाए गए गड्ढे हैं। और टांका जो है वो है शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में घर में पानी का पानी, पीने के पानी को संग्रहित करने के लिए बनाए गए भूमिगत टैंक, ठीक है। और गुल क्या है? पहाड़ी क्षेत्रों में खेतों में सिंचाई के लिए बनाई गई वाहिकाएं, ये बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन फोर्टी फोर्थ का हमारा करेक्ट हो जाएगा सी, यानी कि केवल तीसरा कथन सही है और फर्स्ट और सेकंड इंटरचेंज हो गए, ठीक है, इंटरचेंज हो गए, राइट। तो आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली कहाँ पर चलाई जा रही है, कौन से राज्य में प्रचलित है? तो ये प्रचलित है हमारी मेघालय में, ठीक है, bamboo drip irrigation system Meghalaya में प्रचलित है। फिर ये स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। भारत में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी की खेती होती है और इसकी शुरुआत कहाँ से की गई थी? बाबा बुदान पहाड़ियों से। अरेबिका की खेती होती है और बाबा बुदान पहाड़ियों से इसकी शुरुआत की गई थी। पहले स्टेटमेंट में कहा गया है। दूसरे में कहा गया है वर्ष भर समान रूप से होने वाली जो वर्षा होती है इसकी बौछारें चाय की पत्तियों के विकास में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, इसको आप लर्न कर लीजिए कि अरेबिका किस्म की खेती कॉफ़ी की खेती होती है और जो पहली जगह हुई थी वो बाबा बुदान पहाड़ियों से हुई थी, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका option number C. Then rat hole mining, ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था लास्ट ईयर, अगर आपने सुना हो तो।
तो इसमें कहा गया है कि खनन की ये विधि मेघालय में प्रचलित है, बिल्कुल सही बात है। उसके बाद कहा गया है इस प्रकार के जो खनिज के खनिज खनन का स्वामित्व सरकार के पास ना होकर व्यक्ति और समुदायों के पास होता है, ये भी बिल्कुल सही है। रैट होल माइनिंग इसका नाम ही इसलिए पड़ा है क्योंकि इसमें लेट कर छोटी सी एक टनल से अंदर जाता है इंसान और इसीलिए इसको रैट होल कहा जाता है। ठीक है, नाम से इसका आप समझ सकते हैं। बेसिकली जो जोवाई और चेरापूंजी क्षेत्र है मेघालय में, यहाँ पर कोयले की काफ़ी ज़्यादा खाने हैं। तो यहाँ पर जो परिवार के सदस्य होते हैं, एक ही परिवार के सदस्यों द्वारा लंबी संकीर्ण सुरंग में के रूप में इसकी खुदाई की जाती है, इसीलिए इसको रैट होल खनन कहा जाता है, रैट होल माइनिंग। तो इसमें हमारा करेक्ट कौन सा हो जाएगा? Option number C. Then Golan Heights, ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं मिडिल ईस्ट में, ठीक है, मध्य पूर्व में, और ये रॉकी प्लेटोज होते हैं। फिर बात की गई है कि इसमें से ट्रॉपिकल डेजर्ट कौन सा नहीं है। जो ट्रॉपिकल डेजर्ट नहीं है वो है पेटागोनिया मरुस्थल। देखिए ये सब अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ट्रॉपिकल है कि नहीं, आपको याद नहीं आ रहा है बेसिकली, तो एक बार आप मैप खोल कर देखिए और इनको लोकेट करिए, तो आप कभी इसको फिर नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, मैच द फॉलोइंग करना है इसमें हमको। इसमें हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फिनलैंड हज़ार झीलों का देश कहा जाता है, और बैकाल झील पर्ल ऑफ साइबेरिया। दूसरा आता है हमारा थाईलैंड, ये है मोतियों का द्वीप, सॉरी थाईलैंड है हमारा सफ़ेद हाथी की भूमि, और बहरीन जो है वो है मोतियों का द्वीप। तो ये शायद आपको पता हो, अगर नहीं पता है तो एक बार फिर से देख लीजिए। फिनलैंड हो गया हज़ार झीलों का देश, बैकाल झील हो गई पर्ल ऑफ साइबेरिया, थाईलैंड हो गया सफ़ेद हाथी की भूमि, और बहरीन हो गया मोतियों का द्वीप। राइट, आगे देखिए, इसमें संकेतक प्रजाति क्या है? संकेतक प्रजाति कौन होती है? ये होती है ऐसी प्रजातियां जो पर्यावरण परिवर्तन के लिए बहुत संवेदनशील होती हैं, उनको संकेतक यानी इंडिकेटर स्पीशीज कहते हैं। ये इंडिकेट करती हैं कि जो भी पर्यावरण में परिवर्तन होता है उसको, ठीक है। देन अब हमें इन पे विचार करना है। कहा गया है स्वयं ऐसी आर्द्र भूमि होती है जिसमें वृक्ष नहीं होते हैं, और मार्श आर्द्र भूमियों में वृक्ष पाए जाते हैं। तो ये बात बिल्कुल गलत है क्योंकि स्वैम्प में वृक्ष पाए जाते हैं और इसमें वृक्ष नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। और बॉग या दलदल अम्लीय प्रकृति के होते हैं और इसमें पीट का संचय होता है, ये बात सही है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। केवल थर्ड स्टेटमेंट सही है, ये दोनों इंटरचेंज हो जाएंगे एक बार फिर से, ठीक। नेक्स्ट में बढ़ते हैं, सुपोषण यानी यूट्रोफिकेशन के संदर्भ में कहा गया है ये केवल ह्यूमन फैक्टर से होता है, और दूसरे में कहा गया है सुपोषण के कारण जो जलीय निकाय है उसमें ऑक्सीजन की अपर्याप्तता की समस्या पैदा होती है। तो केवल ह्यूमन फैक्टर से नहीं होता है, नेचुरल भी रीजंस होते हैं, फैक्टर्स होते हैं, और नेचुरल प्रोसेस में इसको होने में काफ़ी वर्ष लग जाते हैं और ऑक्सीजन की अपर्याप्तता होती है, ये बिल्कुल सही बात है, इसलिए इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
देन बात की गई है पारिस्थितिकीय पिरामिड से संबंधित। पहले में कहा गया है जो स्थलीय पारितंत्र है इसके बायोमास पिरामिड इसका जो होता है वो सीधा होता है और किसी पारिस्थितिकी तंत्र के लिए जो संख्या पिरामिड होता है ये भी हमेशा सीधा होता है और ऊर्जा पिरामिड सदैव सीधा होता है। देखिए फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट इसकी बिल्कुल सही है, लेकिन जो संख्या पिरामिड होता है, नंबर पिरामिड, ये हमेशा सीधा नहीं होता है, ये उल्टा और सीधा दोनों हो सकते हैं, ना कि हमेशा सीधा होता है। इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, इसमें बात की गई है कि हमें देखना है कौन सा सुमेलित है, कौन सा इसमें सुमेलित है। पहला कहा गया है माइकोरिजा जो है ये पेड़ की जड़ों को पोषक तत्व के अवशोषण में सहायता करने वाला कवक है, फंजाई है। दीमक नाइट्रोजन स्थिरीकरण करता है, राइजोबियम दलहनी पौधों की जड़ों पर पाया जाता है। तो ये तीनों ही बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट में बढ़ते हैं, हमें देखना है कि कौन सा जीवन भर पानी पिए बिना बिना पानी पिए रह सकता है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कंगारू चूहा जो होता है ये जीवन भर बिना पानी पिए रह सकता है। ऐसा क्यों होता है कि क्योंकि इसकी जो यूरिन होती है वो उसको सॉलिड फॉर्म में एक्सक्रीट करता है, जिससे कि वाटर को कंजर्व कर लेता है। ठीक है, वाटर को कंजर्व कर लेता है क्योंकि अपनी यूरिन को सॉलिड फॉर्म में एक्सक्रीट करता है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट में आता है point sources of water pollution. देखिए वाटर पोल्यूशन के दो सोर्सेज होते हैं, एक होता है पॉइंट और दूसरे होते हैं non point sources. Point sources कौन से होते हैं? जहाँ पर पोल्यूटेंट्स जो है वो निश्चित स्रोत से आते हैं, और नॉन पॉइंट क्या हो जाएगा, नाम से ही पता चल रहा है, जहाँ पर पोल्यूटेंट्स विस्तृत सोर्सेज से आते हैं। ठीक है, विस्तृत सोर्सेज से आते हैं। तो अब हमें बताना है point sources of water pollution कौन से हैं यहाँ पर। तो पॉइंट सोर्सेज नगर पालिका का सीवेज स्थल और फैक्ट्रियों का बहिस्राव स्थल, ये दोनों जो हैं वो हमारे पॉइंट सोर्सेज हो जाएंगे। बाकी जो है कृषि क्षेत्र का बहाव, खुले में शौच, शहर के जल का बहाव जो होता है ये नॉन पॉइंट सोर्सेज में आ जाएगा, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, राइट। आगे देखते हैं, ग्रीन हाउस गैसों में किस एक उत्सर्जन का, गैसों में से किस एक उत्सर्जन को पूरी तरह से मानव जनित कहा जाता है? तो कौन सा मानव जनित उत्सर्जन है, कौन सी गैस का? क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। आपको पता है ये पूर्णतः मानव जनित उत्सर्जन है। मानव जनित को ही एंथ्रोपोजेनिक भी कहा जाता है। जैसे कभी अगर आपका हिंदी में भी वर्ड एंथ्रोपोजेनिक आ जाए तो घबराइएगा मत, इसका मतलब होता है मानव जनित। उसके बाद तापीय प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है, क्या जिम्मेदार है इनमें से तापीय प्रदूषण के लिए? परमाणु ऊर्जा संयंत्र, कोयला दहन बिजली संयंत्र, तटीय इलाकों में जो वनोन्मूलन होता है और पेट्रोलियम शोध कारखानों में जो शीतलन से निकलने वाला गर्म जल होता है। तो ये तीनों ही तापीय पोल्यूशन यानी कि थर्मल पोल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए उपरोक्त सभी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन में बात की गई है ई वेस्ट के संदर्भ में। इसमें कहा गया है सीसा और कैडमियम जैसे जो भारी धातु हैं वो इसमें पाई जाती हैं और इसमें निकलने वाली जो धातुएँ किडनी, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और प्रतिरक्षा तंत्र पर प्रभाव डालती हैं, काफ़ी ख़राब, और ये भूमिगत जल को प्रदूषित कर सकता है। तो इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा? ये तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है जैव उपचार के इन सीटू विधियाँ। इन सीटू कौन कौन सी हैं? तो बायोवेंटिंग, बायोस्टिमुलेशन और बायोपाइल्स। इनमें से इन सीटू ट्रीटमेंट क्या है? ऑप्शन ए करेक्ट होगा, यानी वन बायोवेंटिंग और बायोस्टिमुलेशन इन सीटू ट्रीटमेंट्स हैं। देखिए इसमें पहले हम देख लेते हैं कि बायोवेंटिंग, बायोस्टिमुलेशन और बायोपाइल्स होता क्या है। बायोवेंटिंग में वायु और पोषक तत्वों को प्रदूषित मृदा तक पहुंचाया जाता है और बायोस्टिमुलेशन में क्या होता है कि इंजेक्शन के माध्यम से पोषक तत्वों को प्रदूषित मृदा में भेजकर जो भी पल्यूटेड सॉइल होती है उसमें पॉल्यूशन को समाप्त करने वाले जो माइक्रोब्स हैं उनकी वृद्धि करने का प्रयास किया जाता है। बायोपाइल्स लैंड फार्मिंग और कंपोस्टिंग का एक मिश्रित रूप होता है, राइट। तो ये देख लिया हमने। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखना है कौन सुमेलित है, तो ये चारों ही बिल्कुल सुमेलित हैं। मैच कर लेते हैं। फर्न जो है वो आर्सेनिक एब्जॉर्प्शन से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। Brahmi removing cadmium from the swamp, दलदल से कैडमियम को दूर करने के लिए प्रयोग होता है। विलो ट्रीज जो है ये करती हैं मृदा से भारी धातुओं का अवशोषण, और हाइड्रेंजिया ये मृदा से एल्यूमिनियम को दूर करती है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार फिर से देख लीजिए ताकि आपको याद रहे। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें बात की गई है जैव विविधता ह्रास के जो भी कारण हैं उनको बताया गया है, कौन कौन से कारण उत्तरदायी हैं। तो मानव और प्रकृति जनित प्रदूषण, प्रजातियों के आवास नष्ट होना, सॉरी नष्ट होना और किसी प्रकार किसी क्षेत्र में विदेशी प्रजातियों का प्रवेश और जनसंख्या वृद्धि एवं गरीबी। देखिए फर्स्ट थर्ड तो फर्स्ट जो तीन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तो आप समझ गए होंगे कि ये तीनों ही कारण हैं, लेकिन थर्ड फोर्थ में आप थोड़ा कंफ्यूज होंगे तो मैं आपको बता दूं, जनसंख्या वृद्धि और पावर्टी के कारण क्या होता है, जो संसाधन है उन पर अतिरिक्त भार पड़ता है, अतिरिक्त बोझ पड़ता है, इसलिए इसके चारों ही रीजंस होंगे। इसके ये जो ऑप्शन है वो गलत है, ऑप्शन डी होगा यहाँ पर, ठीक है। वन टू थ्री लिखा हुआ है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसके संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। कहा गया है कि इसमें प्रजातियों को छह श्रेणियों में विभाजित किया जाता है और वैश्विक विविधता के स्वास्थ्य का मापन करता है बेसिकली ये। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? केवल बी सही है क्योंकि ये छह श्रेणियों को नहीं नौ श्रेणियों को में रखा गया है इसमें प्रजातियों को, ठीक है। तो ये छः और नौ ध्यान रखिएगा, छः नहीं होगा नौ होगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देख लेते हैं हम। इसमें फिर से हमें देखना है कि कौन सा सुमेलित है। तो कौन सा सुमेलित है? फर्स्ट और थर्ड सुमेलित है, यानी कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और गंगा शार्क जो है ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। जो हमारा घड़ियाल है ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ना कि केवल एंडेंजर्ड, ठीक है। इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देन अगले में बात की गई है नेशनल पार्क के संदर्भ में। इसमें कहा गया है इसके लिए संरक्षित जो क्षेत्र होगी उसकी घोषणा केंद्र सरकार करती है और इसकी सीमाओं में परिवर्तन अगर करना है तो उसके लिए राज्य विधानमंडल में एक संकल्प पारित करना होगा। तो कौन सी बात सही है? इसमें केवल सेकंड स्टेटमेंट सही है क्योंकि इसका जो संरक्षित क्षेत्र है इसकी घोषणा राज्य सरकार करती है, ना कि केंद्र सरकार। नेशनल पार्क और जो अभ्यारण्य के क्षेत्र होते हैं इनकी घोषणा राज्य सरकार के द्वारा ही की जाती है और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट 1972 के तहत राज्य सरकार को ये अधिकार प्राप्त है। आगे बढ़ते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में स्टेटमेंट्स दी गई हैं। कहा गया इसका जो नामकरण है वो केंद्रीय सरकार करती है और क्रोड यानी कि जो आंतरिक क्षेत्र है उसकी मॉनिटरिंग के साथ केवल शोध कार्यों को मंजूरी दी जाती है इस क्षेत्र में, आंतरिक जो मेन रीजन होता है। और उसके बाद कहा गया है जो बफर क्षेत्र है इसमें टूरिज्म अलाउड है। तो कौन सा इसमें करेक्ट स्टेटमेंट होगा? इसमें करेक्ट स्टेटमेंट सी है, फर्स्ट और थर्ड सही है। आंतरिक जो क्षेत्र है उसमें केवल सरकारी कर्मचारी और अधिकारियों को ही प्रवेश दिया जाता है, अन्य किसी को भी प्रवेश नहीं दिया जाता है, राइट। और फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में। इसमें कहा गया है कि ये एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है जो केवल मानव जनित परिस्थितियों के कारण ही होती है और इसमें तीव्र औद्योगिकरण, औद्योगिकीकरण, देन संसाधनों का दुरुपयोग, सौर कलंक चक्र जैसे कारण जिम्मेदार होते हैं। तो क्या आप, आप बताइए, क्या ये केवल मानव जनित परिस्थितियों के कारण होता है? जी नहीं, इसके लिए जो नेचुरल फैक्टर्स होते हैं वो भी काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि वॉल्केनिक डिस्टर्बेंसेस, ये भी हमारा जो क्लाइमेट चेंज है उसको प्रभाव डालते हैं, लेकिन ये प्रभाव काफ़ी लंबे समय पर पड़ता है और धीमे धीमे पड़ता है। लेकिन जो ह्यूमन फैक्टर्स होते हैं उसके कारण प्रभाव काफ़ी तीव्र गति से दिखाई देता है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number B. Next question में बात की गई है, स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि पृथ्वी की सतह को गर्म रखने के लिए प्राकृतिक रूप से ग्रीन हाउस प्रभाव मौजूद रहता है। बिल्कुल सही बात है। मीथेन की जो वैश्विक तापन क्षमता है वो कार्बन डाइऑक्साइड से कम है। वैश्विक तापन क्षमता यानी global heating capacity. Then chlorofluorocarbon की जो ग्लोबल हीटिंग कैपेसिटी है वो बहुत अधिक है। तो इसमें हमें बताना है फिर से कि कौन सा कथन सही है। इसमें जो हमारा कथन सही है वो होगा वन और थ्री। फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट सही है। सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि जो मीथेन की वैश्विक तापन क्षमता है ये सौ वर्ष में अगर इसको देखा जाए, सौ वर्ष के पैमाने पर, तो देखा जाएगा कि सी ओ टू की अपेक्षा ये बीस गुना ज़्यादा है। ठीक है, तो मीथेन की ये कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा है सी ओ टू के कंपैरिजन में, ध्यान रखिएगा इस बात को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमें देखना है ओजोन विघटनकारी गैस है। ठीक है, कौन सी ओजोन विघटनकारी गैस है, कौन सी है इसमें? इसके तहत आंसर होगा हमारा one two three and five. One two three and five यानी कि chlorofluorocarbons, methyl chloroform, methyl bromide और कार्बन टेट्राक्लोराइड। मीथेन एक ओजोन विघटनकारी गैस नहीं है। देन बात की गई है कि देश के चौबीसवें कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के पद पर कौन अभी अपॉइंट हुआ है? तो कौन अपॉइंट हुआ है? वो हुए हैं सोमा रॉय बर्मन। सोमा रॉय बर्मन नए सीजीए बने हैं, CGA, controller general of accounts. फिर हम देखते हैं कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने किस देश को चार साल के लिए वैश्विक जितनी भी खेल प्रतियोगिताएं हैं उनसे बैन कर दिया है। तो किस देश को किया है? रूस को किया है। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने ऐसा किया है रूस के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? सुनील शेट्टी को बनाया है। जो फिल्म एक्टर हैं सुनील शेट्टी, उनको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। फिर पुरुष ओडीआई मैच में रेफरी बनने वाले पहली महिला कौन सी है? ये कौन सी पहली महिला है? ये है जीएस लक्ष्मी, राइट, जीएस लक्ष्मी पहली महिला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तीसरा रॉकेट लॉन्च पैड इसरो कहाँ स्थापित करने की योजना बना रहा है? ये बना रहा है कुलशेखर पट्टिनम। कुलशेखर पट्टिनम तमिलनाडु के एक जिला है थुतुकुडी, थुतुकुडी में बनाने का योजना बनाई जा रही है। इससे पहले दो और जो हैं ये आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में लॉन्च पैड्स लोकेटेड हैं, ठीक है। तो ये तीसरा है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य को वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड मिला है रिसेंटली? ये कौन से राज्य को मिला है? ये मिला है ओडिशा को वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड। ये थोड़े लर्न करने वाले क्वेश्चन हैं, साथ में ही ध्यान से सुनते चलिए ताकि आपको लर्न हो जाए। देन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का वर्ड कौन सा था, हिंदी वर्ड ऑफ 2019? तो वो था संविधान। कौन सा वर्ड था? संविधान। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश सरकार की मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। इसके तहत कहा गया है कि किसानों को आर्थिक सहायता दी जाएगी जिनकी खेतों में काम करने के दौरान मृत्यु हो जाती है या वो अपाहिज हो जाते हैं, और इसका जो दायरा है वो 18 से 60 साल तक के किसानों का है। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है, दूसरा गलत है क्योंकि ये 18 से 70 साल तक के किसानों को कवर करेगा। तो ऑप्शन होगा इसका correct option number A, right. अगले क्वेश्चन में बात की गई है खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे सत्र का किस राज्य में सर्वाधिक मेडल जीते हैं, किस राज्य ने? तो ये हुआ कहाँ था? ये असम में हुआ था खेलो इंडिया गेम्स का तीसरा सत्र, थर्ड, और ये सर्वाधिक मेडल जीतने वाला राज्य है इसमें महाराष्ट्र, ठीक है। महाराष्ट्र ने सर्वाधिक मेडल्स जीते हैं और आयोजन असम में हुआ था। फिर वज्र प्लेटफॉर्म के बारे में पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित पेमेंट सिस्टम है और एनपीसीआई ने इसको लॉन्च किया है। एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या है? National payments corporation of India. दोनों ही बातें बिल्कुल सही हैं, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया है। फिर गोवा में होने वाले 2020 जो राष्ट्रीय खेल हैं उनका शुभांकर रूबी गुला है। ये क्या है? ये एक फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल है और ये गोवा का, गोवा का ये क्या है? ये गोवा की ही राज्य पक्षी भी है, ठीक है, फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल।
फिर हम देखते हैं कि देश का पहला पशु युद्ध स्मारक कहाँ स्थापित हो रहा है? ये हो रहा है मेरठ में, ये देश का पहला है, ठीक है, देश का पहला है पशु युद्ध स्मारक। देन उसके बाद विश्व बैंक द्वारा जारी की गई जो रिपोर्ट है उसमें South Asian economic focus report जो जारी की गई है, इसमें इंडिया का ग्रोथ रेट कितना प्रिडिक्ट किया गया था 2020-21 के लिए, तो ये किया गया था ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा इसमें 1.5 से 2.8 परसेंट के बीच में। और ये 1991 में जो आर्थिक सुधार हुए थे उसके बाद से सबसे कम प्रिडिक्शन है, ठीक है, तो ये प्रिडिक्शन याद रखिएगा। आगे देखते हैं यानोमामी जनजाति ये कहाँ पर निवास करती है? ये निवास करती है ओरिनोको नदी बेसिन में। देखिए यानोमामी जो है ये साउथ अमेरिकन इंडियंस भी कहा जाता है इनको, और ये दक्षिणी वेनेजुएला में ओरिनोको नदी नदी बेसिन के दूर दराज के जो जंगल है वहाँ पर रहते हैं, और उत्तरी ब्राज़ील में अमेज़न जो नदी है, नदी बेसिन के सबसे उत्तर तक इनका इनकी पहुँच है, ठीक है, उस एरिया में ये विस्तृत है। तो ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में थे तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर एक कोविड नाइन्टीन पेशेंट पाया गया था, एक लड़का, जिसकी वजह से इस जनजाति में काफ़ी ज़्यादा हलचल मच गई थी, तो ये न्यूज़ में आई थी, इसलिए इसको कवर करना इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स 2020 क्या कहा गया कि इंडिया की कौन सी पोजीशन थी? इंडिया की कौन सी पोजीशन थी? इंडिया की सेवेंटी सेवेंथ पोजीशन थी। फर्स्ट पोजीशन पर था हमारा नॉर्वे, सेकंड पे था South Korea and third position पे थे नीदरलैंड्स, नीदरलैंड्स, ठीक है। तो कई बार ये पोजीशंस भी पूछ ली जाती हैं, इसलिए हमें पता होना चाहिए। फिर आता है नेशनल विमेंस डे। देखिए नेशनल विमेंस डे कब मनाया जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शायद आपको ना पता हो। ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को, और इस दिन होता है, ये बर्थ एनिवर्सरी होती है सरोजनी नायडू की, राइट। देखिए इस क्वेश्चन में बात की जा रही है कि 24 अप्रैल ट्वेंटी एटीन को उत्तर प्रदेश की जो सरकार है उसने निर्णय किया था कि एक नया नगर निगम बनेगा, ठीक है। तो वो सत्रहवां नगर निगम बना है, कौन से राज्य में, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में बना है? तो इसका आंसर है हमारा शाहजहाँपुर, ठीक है। और 24 अप्रैल की डेट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इस दिन नेशनल पंचायती राज डे मनाया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, इसी दिन इसका अनाउंसमेंट हुआ था, राइट। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की गई है कि स्माइल मशाल ज्योति ये किससे संबंधित है, इससे संबंधित कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है कि 2019 जुलाई में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये कार्यक्रम चालू किया गया था, और इसमें कहा गया है कि जो जन्मजात विकृत होठ और तालू की जो समस्या होती है जिन बच्चों को, उनके उच्च, उनको उपचार के प्रति जागरूकता पैदा करने से संबंधित है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, क्योंकि ये दोनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं। फिर देखते हैं उत्तर प्रदेश के किस जिले की सीमा की बात की जा रही है जो उत्तराखंड से नहीं लगती है। देखिए ऐसा क्वेश्चन जब हमारे सामने आए तो हमें एक बार उत्तर प्रदेश का मैप देख लेना चाहिए ताकि हम याद रख सकें, राइट। तो किस जिले की सीमा नहीं लगती है वो है अमरोहा, राइट। देन इसका मतलब मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद इन सबसे लगती है। तो एक बार आप जल्दी से मैप चेक कर लीजिएगा।
देन इसमें आता है major cities of Uttar Pradesh which are on the bank of river Ganges, मतलब गंगा नदी के किनारे कौन से प्रमुख नगर बसे हुए हैं। तो कौन से नगर हैं? फर्रुखाबाद है, कन्नौज है, मिर्ज़ापुर है, लेकिन बागपत नहीं है, राइट। तो इसके लिए भी हमारे, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम मैप देख लें। तो कौन कौन से प्रमुख नगर हैं उनमें मैं आपको कुछ बता देती हूँ। फर्रुखाबाद हो गया, कन्नौज हो गया, कानपुर हो गया, प्रयागराज, मिर्ज़ापुर, वाराणसी और गाजीपुर। ये कुछ मेजर नगर मैंने आपको बता दिए हैं। आप चाहें तो इसको एक बार मैप से इसको भी चेक कर सकते हैं ताकि आप इन सब चीज़ों को मैप से ज़्यादा याद रख सकेंगे। फिर आता है हमारे सामने उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लिंगा अनुपात वाला जिला कौन सा है। कौन सा जिला सर्वाधिक लिंगा अनुपात वाला है? वो है जौनपुर। देन कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है ये पूछा गया है। तो जो नहीं समेलित सुमेलित है वो है सुहागी बरवा। ये एटा में ना होकर कहाँ पर है? महाराजगंज में। और जो सुमेलित है वो देख लेते हैं। चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली में है, दोनों सीसी से हैं। देन महावीर स्वामी वन्य जीव विहार ललितपुर में है और पार्वती अरंगा जो है वो गोंडा में है। देन सरधाना महोत्सव जो है, सरधाना महोत्सव से संबंधित निम्न में से कौन से जिले से संबंधित है? तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी मेरठ से। और मेरठ में ही सबसे पहले हमने देखा है कि युद्ध स्मारक बनाया जा रहा है, पशु युद्ध स्मारक। फिर आता है कर्मा नृत्य, इसका संबंध है मिर्जापुर से, ठीक है। उत्तर प्रदेश में खेल गांव की स्थापना किस स्थान पर की जा रही है? ये की जा रही है आगरा में। देन हमें निम्नलिखित कथनों को देखना है। पाई डे लिखा है कि 17 मार्च को मनाया जाता है और ये ग्रीक अक्षर जो पाई है उसको समर्पित है और पाई अपने त्रिज्या के वर्ग से विभाजित वृत्त को, वृत्त का क्षेत्र होता है। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन ये 17 मार्च को नहीं मनाया जाता, ये मनाया जाता है 14 मार्च को। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। इसमें क्वेश्चन किया गया है साइनोबैक्टीरिया के संदर्भ में। ये सभी प्रकार के पानी में पाए जाते हैं, एक कोशिकीय है और ये जीव परपोषी है। तो इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो है वन और टू स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, लेकिन ये परपोषी नहीं है, हेट्रोट्रॉप ना होकर ये ऑटोट्रॉप्स हैं। देन जेनोबोट्स, जेनोबोट्स न्यूज़ में रहे हैं, शायद आपने इनके बारे में सुना भी हो। जेनोबोट्स एक क्या है? ये दुनिया का पहला लिविंग रोबोट है, ये एक लिविंग रोबोट है। क्यों लिविंग रोबोट है? क्योंकि इसमें अफ्रीकन क्लॉड फ्रॉग के सेल्स को का प्रयोग किया गया है इस रोबोट को बनाने में, राइट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आने वाले एग्जाम्स के लिए। देन बात की गई है सेल वॉल की। ये सेलुलोज की बनी होती है, ये सेमी परमिएबल है और ये लिविंग है। तो इसमें से हमें बताना है कौन सा कथन सही नहीं है। तो जो कथन सही नहीं है वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी सेकंड और थर्ड सही नहीं है क्योंकि ये सेमी परमिएबल ना होकर परमिएबल है और ये नॉन लिविंग होती है और ये सेल्यूलोज की ही बनती है, राइट। तो ऑप्शन हमारा हो गया है इसमें बी।
देन गोल्जी काय किसमें नहीं पाया जाता है, ये पूछा गया है। तो red blood corpuscles of mammals, bacteria, blue green algae, तो ये तीनों में ही नहीं पाया जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है, हंड्रेड क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, हम पहुंच गए हैं हंड्रेड एंड फर्स्ट क्वेश्चन में। इसमें कहा गया है विषाणु के सजीव होने के क्या लक्षण हैं। सजीव होने के लक्षण पूछे जा रहे हैं। तो पहले में कहा जा रहा है कि इनके न्यूक्लिक, न्यूक्लिक जो अम्ल है वो द्विगुणन होता है, न्यूक्लिक अम्ल का द्विगुणन होता है, रेप्लिकेट करते हैं। उसके बाद कहा जा रहा है ये जीवित कोशिका में सक्रिय होते हैं और एंजाइम का संश्लेषण करने लगते हैं और क्रिस्टल के रूप में कई वर्षों तक रखे जा सकते हैं। देखिए विषाणु के संदर्भ में तो ये तीनों पॉइंट सही हैं, लेकिन सजीव होने का लक्षण उसका फर्स्ट और सेकंड है, थर्ड ये निर्जीव होने का लक्षण है। ठीक है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number A. Then next question है लाइकेन के संदर्भ में कहा जा रहा है कि ये मृदा निर्माण की प्रक्रिया में सहायक होते हैं और ये खाद्य पदार्थ के रूप में भी प्रयोग होते हैं और प्रयोगशाला में प्रयोग किया जाने वाला जो लिटमस paper होता है वो उसके निर्माण में भी इसका प्रयोग किया जाता है, रोसेला लाइकेन का प्रयोग किया जाता है। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। राइट, देन आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित करना है हमें बेसिकली इसमें, तो हम देख लेते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ए फोर हो जाएगा, B one, C two and D three. तो जो अलवा है वो समुद्री सलाद है, नॉस्टॉक नाइट्रोजन स्थिरीकरण से रिलेटेड है, कारा जो शैलवाल होता है वो मलेरिया उन्मूलन से रिलेटेड है और सारगासम शैवाल मवेशियों का चारा होता है। राइट, तो आगे बढ़ते हैं, इसमें हमें फिर से सुमेलित करना है, इसका भी एक बार करेक्ट आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन बी यानी ए टू हो जाएगा हमारा। Paddy poppy disease zinc deficiency से रिलेटेड है, दूसरा हमारा हो जाएगा ए बी इसका आंसर होगा। ठीक है, ए टू हो जाएगा। पी मार्श डिजीज जो है वो हो जाएगा मैंगनीज डेफिशिएंसी से, लिटिल लीफ डिजीज हो जाएगा कॉपर की डेफिशिएंसी से, और विप टेल एंड कॉलीफ्लावर हो जाएगा मॉलिब्डेनम की डेफिशिएंसी से। तो ये एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट में आते हैं ऑर्थोपेडा संघ के संदर्भ में कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। कहा गया है ये खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है इसमें। फिर कहा गया है इसके जीवन चक्र में लार्वा अवस्था पाई जाती है और ये केवल बाह्य निषेचन इसमें होता है, यानी कि they exhibit external fertilization only. तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट होगा? इसमें करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, फर्स्ट और सेकंड सही है, थर्ड गलत है क्योंकि इसमें इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों फर्टिलाइजेशन होते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन में बात की गई है घर्षण बल के संदर्भ में स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है कि इसका मान संपर्क तल के क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। उसके बाद कहा गया है कि लोटनिक घर्षण बल का मान सबसे कम होता है। एंड थर्ड स्टेटमेंट है कि द्रव द्रव सतहों के बीच में घर्षण बल सबसे कम होता है। तो इसमें हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो जो स्टेटमेंट सही नहीं है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट्स हमारे इनकरेक्ट हैं। पहला स्टेटमेंट इसलिए इनकरेक्ट है क्योंकि दो सतहों के मध्य जो लगने वाला घर्षण बल होता है उनके संपर्क क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है, ये केवल सतहों की प्रकृति पर निर्भर करता है। और जो हमारा घर्षण बल होता है सबसे ज़्यादा होता है ठोस के बीच में, जब ठोस ठोस होता है, उसके बाद आता है हमारा द्रव द्रव के बीच में एंड सबसे कम होता है गैस गैस के बीच में। ठीक है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रकाश के डॉपलर प्रभाव के संदर्भ में स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। इसमें कहा गया है कि इसके माध्यम से सुदूर तारों और गैलेक्सी के पृथ्वी के सापेक्ष वेग और उनकी गति की दिशा का पता लगाया जा सकता है और इसी के माध्यम से ब्रह्मांड के विस्तार का पता लगाया जा सकता है। तो इसमें कौन सा कथन सही नहीं पूछा गया है, तो करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे करेक्ट हैं। देन अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है। तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही होती है तब उसको अधिक मालूम होता है। ऐसे क्वेश्चन pcs में काफ़ी बार पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। देन समुद्र नीला दिखाई देता है, ऐसा क्यों होता है? आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, यानी कि due to reflection of sky and scattering of light by water, ये रीजन होता है इसका। फिर आते हैं हम आंख में आयरिस का क्या काम होता है। तो आंख में जो जाने वाला प्रकाश होता है उसकी मात्रा को आयरिस नियंत्रित करता है। और ये होता कहाँ पर है? आंख में कॉर्निया के पीछे एक रंगीन अपारदर्शी झिल्ली होती है, झिल्ली का पर्दा होता है, उसे ही आयरिस कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गामा किरणों के संदर्भ में गलत कथन कौन सा है? गलत है कि इनकी गतिज ऊर्जा बहुत अधिक होती है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। उसके बाद ये किरणें विद्युत उदासीन होती हैं, ये सही बात है। देन इनका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है और इनके माध्यम से जीव कोशिकाएं नष्ट की जा सकती हैं। ठीक है, तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ये हमारे करेक्ट स्टेटमेंट्स हैं और क्वेश्चन में इनकरेक्ट पूछा है, ऑप्शन बी हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सुमेलित करना है हमको, तो इसमें देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पोटाश एलम बनाने में जल शुद्धिकरण से रिलेटेड है। देन कॉपर सल्फेट के निर्माण में आ जाएगा हमारा विद्युत लेपन में, और पोटेशियम नाइट्रेट हो जाएगा गन पाउडर से, एंड सोडियम बाइकार्बोनेट हो जाएगा डिटर्जेंट पाउडर से। ठीक है, तो इसको एक बार आप देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं। फिर हमें देखना है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु ऐसी है जिसमें कोरोजन यानी कि संक्षारण जो है वो नगण्य होता है। तो सोना और प्लैटिनम, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए इसमें नगण्य होता है बल्कि एकदम ना के बराबर होता है, इसीलिए ये धातुएं उत्तम कोटि की हैं और बहुमूल्य होती हैं। ठीक है, आगे देखते हैं ऑक्सीजन के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो जो सही नहीं है वो ये है कि गैस जलती है और गंधहीन गैस है, बिल्कुल सही बात है। ठंडा करने पर नीले रंग के द्रव में बदल जाती है, ये भी सही है, और इसके तीन आइसोटोप्स हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है। देन आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सर्वाधिक जो यौगिक बनाती है वो इनर्ट गैस कौन सी है? वो है हमारी जेनॉन। ठीक है, जेनॉन। फिर शंकर आचार्य समिति से सम, किस चीज़ से संबंधित है?
ये संबंधित है नए वित्त वर्ष की व्यवहारिकता की जांच से, राइट। जुलाई 2016 में जो पूर्व आर्थिक सलाहकार थे शंकर आचार्य, इनकी अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई थी जिसका कार्य था कि मौजूदा वित्त वर्ष अप्रैल टू मार्च की जगह नए वित्त वर्ष की व्यवहारिकता की जांच की जाए, ठीक है। और इस समिति ने वित्त वर्ष जनवरी से दिसंबर के लिए अपना रिकमेंडेशन दिया हुआ है। फिर आगे देखते हैं, इनमें से कौन सी प्राप्तियां राजस्व प्राप्तियों का हिस्सा हैं, तो वो कौन सी हैं? सरकारी उपक्रमों से प्राप्त लाभांश, करेंसी छपाई से प्राप्त आय और ब्याज प्राप्तियां, ये सारी हो जाएंगी हमारी राजस्व प्राप्तियां। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। राजस्व प्राप्तियां क्या होती हैं? जो सरकारी उपक्रमों से प्राप्त लाभांश होते हैं और करेंसी छपाई से प्राप्त आय, ब्याज प्राप्तियां। तो ये थोड़ा ध्यान से देखिएगा। और पूंजीगत जो प्राप्तियां होंगी उसके अंतर्गत आ जाएगा आंतरिक बाजार उधारी, ऋण वसूली, विनिवेश, विदेशी ऋण और सहायता जो होती है विदेशों से, ठीक है। देन अगले क्वेश्चन में बात की गई है कि राजकोषीय घाटे के संदर्भ में पॉइंट्स दिए गए हैं। पहला पॉइंट दिया हुआ है कि उच्च राजकोषीय घाटे के कारण क्राउडिंग प्रभाव में बढ़ोतरी होती है और राजकोषीय घाटा जो है वो मुद्रास्फीति में वृद्धि करता है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारी बिल्कुल सही हैं, इसलिए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। राजकोषीय घाटे के कारण ही जो सरकार है वो भारतीय रिजर्व बैंक से पूंजी उधार लेती है, जिससे कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति बढ़ जाती है और जो मुद्रास्फीति है वो भी बढ़ जाती है। और उच्च राजकोषीय घाटे के कारण अर्थव्यवस्था में जो कुल निवेश, पूंजी निवेश और पूंजी निर्माण में कमी आती है उसे ही क्राउडिंग प्रभाव कहा जाता है, right. Then crowding out effect, crowding out effect के रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है ये सरकार द्वारा घाटे के बजट की भरपाई के लिए जो ली गई आंतरिक बाजार उधारी होती है उसकी वजह से बढ़ता है और इसके चलते निवेश की दर पर नकारात्मक असर पड़ता है और इससे बैंक और वित्तीय संस्थाओं के पास तरलता में कमी आती है। ये तीनों ही स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number D, right. Then न्यूनतम वैकल्पिक कर यानी कि मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स, इससे रिलेटेड पॉइंट्स दिए गए हैं। ये कहा गया है कि ये केवल निजी क्षेत्र के जो कॉर्पोरेट इकाइयाँ होती हैं उन पर लागू होता है और ये शून्य लाभ प्रदर्शित करने वाली कंपनियों पर लगाया जाता है। तो ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये इनकरेक्ट है क्योंकि ये निजी और सार्वजनिक दोनों ही पर लगाया जाता है, दोनों की ही कॉर्पोरेट इकाइयों पर, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कॉम्पोजिशन स्कीम, ये कहा गया है कि ये व्यवस्था जीएसटी व्यवस्था के तहत जो छोटे कारोबारियों के लिए प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए लाई गई है और इसके साथ ही ये सेवा प्रदाताओं को शामिल नहीं करती है, रेस्तरां इसके तहत शामिल है। देखिए अब रेस्तरां जो है वो भी सेवा प्रदाता के अंदर ही आते हैं, सर्विस प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी सही है क्योंकि रेस्टोरेंट्स जो हैं वो एक एक्सेप्शन होते हैं, ठीक है, इसके अंतर्गत एक एक्सेप्शन है। रेस्टोरेंट को छोड़कर जो भी सेवा का व्यापार करने वाले हैं वो इस योजना के बाहर हैं, तो इसलिए हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है, ऑप्शन डी हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कॉम्पोजिशन स्कीम के तहत बेसिकली जो कारोबारियों को प्रत्येक माह तीन रिटर्न दाखिल करने की बजाय अब उनको कर दिया गया है कि वो तिमाही में केवल एक रिटर्न ही दाखिल करें। ठीक है, और इस योजना को केवल वस्तु कारोबार करने वालों पर ही लागू किया गया है, ना कि सेवा। लेकिन यहाँ पर रेस्टोरेंट्स केवल एक एक्सेप्शन है, ये याद रखिएगा। देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से लक्षण है विकासशील अर्थव्यवस्था के। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, विकासशील अर्थव्यवस्था के लक्षण क्या हो सकते हैं। कृषि पर निर्भरता, जनसंख्या में तेज वृद्धि, विकसित मानव पूंजी और पूंजी निर्माण की उच्च दर। तो विकासशील की जहां बात आती है तो वहां पर कृषि पर निर्भरता होगी, जनसंख्या में तेज वृद्धि होगी, लेकिन विकसित मानव पूंजी नहीं होगी और पूंजी निर्माण की उच्च दर भी नहीं होगी, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। ठीक है, इसके अलावा और जो लक्षण होंगे उसमें ये होगा कि प्रति व्यक्ति जो आय होगी उसका निम्न स्तर होगा, पूंजी का अभाव होगा, औद्योगिक पिछड़ापन होगा, बेरोजगारी होगी, आर्थिक निर्भरता होगी। ठीक है, ये पॉइंट्स और हैं जो एक विकासशील अर्थव्यवस्था को प्रदर्शित करते हैं। आगे देखते हैं, मुद्रा बाजार के तहत क्या शामिल होता है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, कॉल मार्केट, सहकारी बैंक, गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान यानी एनबीएफसी। तो कौन शामिल होता है इसके अंतर्गत? इसके अंतर्गत क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, कॉल मार्केट और सहकारी बैंक होते हैं, एनबीएफसी नहीं होते हैं। तो ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। और मुद्रा बाजार होता क्या है? ये एक ऐसा बाजार है जहाँ पर जो मौद्रिक संपत्तियां होती हैं सामान्यतः अल्पकालीन या एक वर्ष से कम अवधि के लिए व्यवहार में लाई जाती हैं। ठीक है, और जो पूंजी बाजार होता है इसमें संपत्तियां या प्रतिभूतियां दीर्घकालीन यानी एक वर्ष से अधिक के लिए व्यवहार में लाई जाती हैं। तो यहाँ पर एनबीएफसी जो है वो हमारा पूंजी बाजार का हिस्सा हो जाएगा, ना कि मुद्रा बाजार का। फिर आगे देखते हैं, इसमें बात की गई है पीयर टू पीयर लेंडिंग की। इसके माध्यम से क्या होता है कि इसमें मध्यस्थ के तौर पर वित्तीय संस्थान मौजूद नहीं होते हैं और इसमें एक ऑनलाइन मंच के माध्यम से जो उधारदाता होता है और जो उधार लेने वाला होता है दोनों एक साथ आ जाते हैं और आरबीआई इसके दिशा निर्देश जारी करता है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी बिल्कुल सही हैं और ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए 2017 में आरबीआई ने इससे रिलेटेड कुछ डायरेक्शंस दिए थे और ये पीयर टू पीयर लेंडिंग से रिलेटेड बिल्कुल सही पॉइंट्स हैं। आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है तरल परिसंपत्तियां हमें दी गई हैं और हमें इनको घटते हुए क्रम में लगाना है। तो सबसे देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है। बैंकों के पास मांग जमा, सावधिक जमा, बचत जमा और करेंसी। सर्वाधिक लिक्विडिटी किसमें होती है? करेंसी में होती है ऑब्वियसली। तो सबसे पहले तो हमारा फोर हो जाएगा, तो दो ऑप्शंस फोर के दिए हुए हैं। लेकिन उसके बाद क्या आता है? उसके बाद आता है हमारे मांग जमा। तो मांग जमा कौन सी हो जाएंगी हमारी? ऑप्शन एक पर दिया हुआ है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो सबसे पहले करेंसी, फिर मांग जमा, उसके बाद आता है हमारा बचत जमा और एंड में आता है सावधिक जमा, राइट। तो ये हमारा करेक्ट हो गया डी। आगे बढ़ते हैं, इसमें संवैधानिक प्रावधानों में साधारण बहुमत से बदलाव किए जा सकते हैं। किसमें किए जा सकते हैं? तो राज्यों के नाम और सीमा में बदलाव, संसदीय विशेषाधिकार और संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को अगर परिवर्तित करना हो तो, और संघ राज्य क्षेत्र के लिए मंत्रिपरिषद का गठन, तो किसमें किया जा सकता है? इन तीनों में ही साधारण बहुमत से बदलाव किए जा सकते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं वित्तीय आपात। ये इजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। वित्तीय आपात का संबंध किससे है, कौन से आर्टिकल से है? ये है हमारा आर्टिकल 360। ठीक है, अब ये बताइए कमेंट सेक्शन में कि क्या वित्तीय आपातकाल आज तक भारत में लागू हुआ है? इसको जल्दी से कमेंट कर कर बताइए आंसर्स में। देन नेक्स्ट देखते हैं, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इनका संबंध किससे है? आर्टिकल 148 से, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन नियुक्त होता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के जो पूर्व मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनको नियुक्त किया जाता है इसका अध्यक्ष, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फिर आता है हमारे सामने क्वेश्चन, लोकसभा के जो आम चुनाव के बाद प्रोटेम स्पीकर होते हैं इनको शपथ कौन दिलाता है? इनको शपथ दिलाते हैं हमारे राष्ट्रपति। ठीक है, देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनिमय बनाने की शक्ति प्राप्त है? तो किसके तहत प्राप्त है? आर्टिकल 240 के तहत। ठीक है, कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए विनियम बनाने की शक्ति रखते हैं, जैसे कि अंडमान और निकोबार और लक्षद्वीप, दादरा एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, पौंडीचेरी। ठीक है, इन सब के लिए पावर इनके पास है इस आर्टिकल के तहत। आगे देखते हैं, इसमें कहा गया है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं हो सकती है। तो ये बात भी हमारी बिल्कुल सही है, दोनों ही कथन हमारे सही हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में बढ़ते हैं, आर्टिकल 19 के अंतर्गत हमें कौन सा अधिकार प्राप्त है? तो कौन सा प्राप्त है? शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन का अधिकार है, संगम या संघ बनाने का अधिकार है, कोई भी वृत्ति, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार है और धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार नहीं है। ठीक है, एक बार रिवाइज कीजिए आर्टिकल 19, आपको याद आ जाएगा। मैं आपको बता देती हूँ कौन से हमें अधिकार प्राप्त हैं, तो आपका रिविजन हो जाएगा। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हो गया, फिर ये हो गया शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन का अधिकार, फिर हो गया संगम या संघ बनाने का अधिकार, फिर भारत के राज्य क्षेत्र में आबाद संचरण का अधिकार, उसके बाद आता है कि भारत के राज्य क्षेत्र के किसी भी भाग में निवास करने का अधिकार, एंड देन आता है कोई भी वृत्ति या व्यापार या कारोबार करने का अधिकार। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? Option number A.
आगे बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति किसमें है? तो राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति आर्टिकल 72 यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राज्यसभा से संबंधित पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें कहा गया है कि राज्यसभा की जो मैक्सिमम संख्या होगी वो 250 निर्धारित है। ये एक स्थायी सदन है और इसके सदस्यों की जो पदावधि है वो पाँच साल है। तो क्या पदावधि पाँच साल है? जी नहीं, इनकी पदावधि है छः साल, राइट। तो इसमें हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी first and second. Next question देखते हैं, कार्य सलाहकार समिति से संबंधित। इसमें कहा गया है कि ये समिति, समिति जो है सदन के कार्यक्रम तथा समय सारणी को नियमित करती है और इसमें लोकसभा समिति में पंद्रह सदस्य और राज्यसभा में समिति में दस सदस्य होते हैं। तो इसमें हमें सही कथन बताना है कौन सा। ये दोनों ही स्टेटमेंट्स हमारे इनकरेक्ट हैं, क्योंकि पहले तो जो समिति के सदस्य बताए गए हैं ये गलत है। लोकसभा में तो पंद्रह होते हैं लेकिन राज्यसभा में ग्यारह सदस्य होते हैं, ठीक है। और समिति का कार्य क्या होता है कि सरकार को सदन में चर्चा के लिए विशेष विषयों को आगे लाने के लिए सिफारिश करना और ऐसी चर्चाओं के लिए समय के आवंटन की सिफारिश करना, ठीक है, ये कार्य होता है इसका मुख्य रूप से। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित। इसमें कहा गया है कि चुनाव के बाद लोकसभा की पहली बैठक के पश्चात उपस्थित जो सदस्य होते हैं उनके बीच से अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। उसके बाद यही वो होते हैं जो किसी विधेयक को धन विधेयक है या नहीं ये बताते हैं। और इनके विषय में कहा गया है कि लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्य बहुमत से पारित संकल्प द्वारा पद से हटाया जा सकता है। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट्स हमारी बिल्कुल ही करेक्ट है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं, फिर आर्टिकल 356 के तहत कहा गया है कि राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो उसके क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं। यदि संसद का सत्र ना चल रहा हो तो राष्ट्रपति उस राज्य के लिए ऑर्डिनेंस या अध्यादेश जारी कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। और राष्ट्रपति राज्य सरकार के सभी या कोई कार्य की शक्ति अपने हाथ में ले सकते हैं, ये बात भी बिल्कुल सही है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा सी। देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जो थे पीवी नरसिम्हा राव, ये किस राज्य के मुख्यमंत्री रहे हैं? ये रहे हैं आंध्र प्रदेश के, ठीक है। और इनका 2021 में जून 28 2021 में इनके 100 वर्ष पूरे हो जाएंगे। 100 वर्ष मतलब 100 वर्ष हंड्रेड बर्थ होगा, बर्थ डे होगा इनका। तो इसलिए जो तेलंगाना की सरकार है उसने अभी जून 28 जो इनका बर्थडे होता है जिस दिन, उस दिन से एक शताब्दी समारोह स्टार्ट किया है, क्योंकि 100 वर्ष इनके पूरे होंगे इनके जन्म के, तो एक वर्ष तक नेक्स्ट ईयर तक जून 28 तक ये समारोह चलेगा, ठीक है। तो पीवी नरसिम्हा राव जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं करंट हमारे एग्जाम्स के लिए, तो इनको थोड़ा इनके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि संविधान में संशोधन करने की शक्ति में संशोधन अमेंडमेंट कब किया गया था? तो ये किया गया था twenty fourth constitutional amendment act 1971 में, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक संविधान संशोधन विधेयक संसद के दोनों सदनों से विशेष बहुमत से पारित किया जाता है। तो यहाँ पर विशेष बहुमत क्या है बेसिकली ये पूछा गया है। तो ये है सदन की कुल सदस्य संख्या के बहुमत के साथ साथ जो उपस्थित व मतदान करने वाले होंगे उनके सदस्यों का दो तिहाई बहुमत। तो इसलिए हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राइट। तो ये हो गया विशेष बहुमत। देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है निम्नलिखित में से कौन सी समिति पंचायती राज व्यवस्था से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है। तो जो संबंधित नहीं है वो है हमारी राजमन्नार समिति। राजमन्नार समिति किससे संबंधित है ये जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। बाकी जो संबंधित है वो है लक्ष्मी लक्ष्मीमल सिंघवी समिति और जीवी के राव समिति और सादिक अली समिति, राइट। देन आता है हमारा आर्टिकल 356 के तहत दी गई जो उद्घोषणा है उसकी वैधता क्या हो सकती है। मैक्सिमम ये तीन वर्ष हो सकती है। एक बार में छः माह के लिए होगा, उसके बाद छः माह कर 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 ये मैक्सिमम तीन वर्ष तक लागू किया जा सकता है, ठीक है। देन आर्टिकल 360 के तहत घोषित वित्तीय आपात संसद के अनुमोदन के बिना अधिकतम कितनी, यहाँ पर मात्रा गलत हो गई है, कितनी अवधि तक प्रवृत्त रह सकते हैं। तो कब तक रह सकता है ये? दो माह तक। दो माह के बाद इसके लिए संसद की अनुमति अनिवार्य है। फिर हम देखते हैं कि भारतीय संविधान में जो वर्णित है मूल अधिकार, उनके संबंध में निम्न में से कौन से सिद्धांत लागू होते हैं। पृथक्करणीयता का सिद्धांत और आच्छादन का सिद्धांत जो है वो लागू होता है, लेकिन ये जो थर्ड दिया गया है अधित्याग का अमेरिकी सिद्धांत, ये लागू नहीं होता है। देखिए जो अधित्याग का अमेरिकी सिद्धांत है इसके अनुसार यदि कोई व्यक्ति अपनी मर्जी से अपने मूल अधिकार छोड़ना चाहे तो वह ऐसा कर सकता है, लेकिन अगर आप भारत की कंडीशन में देखेंगे तो यहाँ पर इतनी ज़्यादा जनसंख्या निरक्षर और गरीब है कि उसे अपने मूल अधिकारों की पर्याप्त जानकारी ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में वो कैसे अपने मूल अधिकारों का परित्याग कर सकती है, ठीक है। तो इसलिए ये वाला लागू नहीं होता है, फर्स्ट और सेकंड लागू होते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय ऋण सांख्यिकी रिपोर्ट यानी कि इंटरनेशनल डेट स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट, ये किसके द्वारा जारी की जाती है? ये जारी की जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। देन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कहा गया है आरबीआई ने जिस विशेषज्ञ समिति की सिफारिश के आधार पर समवर्ती लेखा परीक्षा प्रणाली के दिशा निर्देशों में संशोधन किया है उसके अध्यक्ष कौन थे? उसके अध्यक्ष थे वाई एच मालेगांव, ठीक है। सितंबर 2019 में आरबीआई ने समवर्ती लेखा परीक्षा प्रणाली में संशोधन किया था और ये संशोधन इनकी अध्यक्षता में बनी एक समिति ने रिकमेंड किया था। उसके बाद हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से इनको वरीयता अनुक्रम के हिसाब से लगाना है। देखिए वरीयता अनुक्रम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, मैं आपको पहले बता देती हूँ फिर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जो फर्स्ट नंबर पे आते हैं वो हमारे राष्ट्रपति हो गए, सेकंड में हो गए वाइस प्रेसिडेंट, फिर हो गए थर्ड में हमारे प्राइम मिनिस्टर, फोर्थ में आ गए हमारे सारे राज्यों के गवर्नर्स, ठीक है, फिफ्थ में हो गए भारत के पूर्व राष्ट्रपति, देन सिक्स में हो गए जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं और लोकसभा के अध्यक्ष, और सेवेंथ हो गए हमारे उप प्रधानमंत्री जैसे डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर अगर कोई है, और संघ के जो कैबिनेट मंत्री हैं और राज्यसभा और लोकसभा में विपक्ष के नेता, और साथ ही जो राज्यों के मुख्यमंत्री हैं और भारत रत्न जिनको प्राप्त होता है वो भी इसी इसमें आ गए। एट्थ में आते हैं भारत के लिए जो मान्यता प्राप्त राष्ट्रमंडल के राजदूत होते हैं, जो असाधारण और उच्चायुक्त होते हैं, राज्यों के राज्यपाल भी एट्थ में आते हैं, ठीक है। और राज्यों के मुख्यमंत्री जो अपने राज्य के बाहर होंगे वो इसमें आएंगे, ठीक है। और राज्यों के राज्यपाल भी जो अपने राज्य के बाहर होंगे, जो अपने राज्य में होंगे वो तो सेवेंथ नंबर पे आ जाएंगे मुख्यमंत्री, ठीक है। और राज्यपाल किसमें आ जाएंगे? फोर्थ नंबर पे आ जाएंगे अपने राज्य के। लेकिन जब दूसरे राज्यों के रिलेशन में हम देखेंगे तो मुख्यमंत्री और राज्यपाल दोनों ही एट्थ नंबर पे आएंगे। देन नाइन्थ नंबर पे आते हैं भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और मुख्य निर्वाचन आयुक्त। तो ये सीक्वेंस होता है वरीयता का। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं, यहाँ पर दिया गया है हमारा राष्ट्रपति, भूतपूर्व राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष और प्रधानमंत्री। तो इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा option number B, one four two and three, ठीक है। देन एशिया अवसंरचना निवेश बैंक यानी कि एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसका कहाँ पर है हेडक्वार्टर? ये है बीजिंग में, बीजिंग चाइना में है। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर अगला क्वेश्चन और हमारा लास्ट क्वेश्चन इसका, हुंड्रू जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है सुवर्ण रेखा नदी में, ठीक है। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। And thank you so much, see you in the next lesson.